हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे और इसके पहले कि हमारे सारे वीडियोस को आप सबों ने ज़रूर से देखा होगा, विशेष रूप से adjective पार्ट वन को ज़रूर से देखा होगा। आज हमारा adjective का ये पार्ट टू है, आज हमारा adjective का ये सेकंड लेक्चर है, ठीक है। तो सबसे पहले हम आपको बताते चले कि इसके पहले adjective पार्ट वन में हमने आपको क्या-क्या पढ़ाया था। Adjective पार्ट वन में हमने आपको adjective के डेफिनेशन पर बेस्ड जो कन्फ्यूजन होता है उसको हमने काफ़ी डिटेल में समझाया था, सिखाया था। उसके बाद फिर हमने आपको लैटिन वर्ड के बारे में बताया था कि adjective के रेफरेंस में लैटिन वर्ड का क्या कॉन्सेप्ट है, क्या रूल है और किस तरीके से उस पर बेस्ड आपके SSC में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद फिर डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड पर बेस्ड SSC exam में पूछे जाने वाले क्वेश्चन के पैटर्न को हम लोगों ने समझा, उसके कॉन्सेप्ट को सीखा और इन लैटिन वर्ड और डब्ल्यू एच पर बेस्ड SSC प्रीवियस ईयर में पूछे गए CHSL और CGL, इन दोनों ही एग्जाम के कुछ क्वेश्चन को हम लोगों ने डील किया। उसके बाद फिर हम लोगों ने, अ, डिग्री पढ़ना शुरू किया था। डिग्री में हमने आपको पॉजिटिव डिग्री और कॉम्परेटिव डिग्री पढ़ाया था और इनमें किस तरीके के क्वेश्चन आपके SSC CGL और CHSL में पूछे जाते हैं, ऐसे कुछ क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद आपके SSC प्रीवियस ईयर में पूछे गए इन पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोगों ने सॉल्व किया था। तो आज adjective के इस सेकंड लेक्चर में हम लोग चर्चा शुरू करेंगे सुपरलेटिव डिग्री से और सुपरलेटिव के आगे हम लोग कंटिन्यू करेंगे, जिसमें आगे हम लोग सुपरलेटिव, सुपरलेटिव के आगे फिर डबल कॉम्परेटिव, फिर no other, any other, all other, ऐसे बहुत सारे रूल्स की तरफ हम लोग चलेंगे जिस पर बेस्ड आपके SSC exam में चाहे वो CGL हो या CHSL हो, इन दोनों ही एग्जाम में समान रूप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप उसको कैसे सीखेंगे, कैसे समझेंगे और उनका यूज़ करके आप अपने एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, इन सब की चर्चा हम लोग करेंगे। दोस्तों, आप में से कुछ बच्चों को थोड़ा सा, अ, प्रॉब्लम होता है। प्रॉब्लम ये होता है कि ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश ज़्यादा वीक होती है, उनके मन में एक फीलिंग होता है कि हमारा जो भी इंग्लिश का फैकल्टी है, टीचर है, वो हमें इस तरीके से पढ़ाए कि इंग्लिश का जो भी क्वेश्चन होता है वो उसको हिंदी में एक्सप्लेन करके पढ़ाए। तो इसके रिगार्डिंग हमने आपको इसके पहले के भी कई वीडियोस में बताया था। भाई, आप जब एग्ज़ाम में अपीयर होते हैं, एग्ज़ाम में आपके पास इतना टाइम नहीं होता कि आप इंग्लिश के गिवन क्वेश्चन को हिंदी में ट्रांसलेट करके समझ सकें और फिर उसको सॉल्व कर सकें, ठीक है। तो जिस तरीके से हम यहाँ पे अप्रोच लगाकर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, सेम यही मेथड आपको यूज़ करना चाहिए, यही अप्रोच आपको अपने एग्जाम में यूज़ करना चाहिए, ठीक है। ऐसे कुछ क्वेश्चन जो सेंस बेस्ड होते हैं उनको ट्रांसलेट करने की कभी-कभी ज़रूरत हम लोगों को पड़ती है। अदरवाइज मैक्सिमम क्वेश्चन में आपके SSC में जो ग्रामर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहाँ पर मैक्सिमम केसेस में आपको कुछ ज़्यादा सोचने समझने की ज़रूरत नहीं होती है। ठीक है, चलिए तो आज के इस वीडियो को हम लोग आगे बढ़ाएं, इसके पहले हम आपको बताते चले, आप सबों के लिए एक इम्पोर्टेंट नोटिस है, सूचना है, इन्फॉर्मेशन है। क्या है भाई? तो मार्च से फ्रॉम फर्स्ट ऑफ मार्च, चूँकि आपका सीजीएल का एग्ज़ाम अप्रैल में है, ठीक है, सीजीएल का एग्ज़ाम कब है? अप्रैल में है। तो हम लोग एक मार्च से अभी तक SSC का हम लोग अपने इस Competition Community पे जो भी वीडियो आपको प्रोवाइड कर रहे थे, ये केवल दो टाइम में जाता था, एक दिन के बारह बजे और दूसरा शाम में पाँच बजे। अब तक दो स्लॉट थे, एक मार्च से ये तीन स्लॉट में जाएगा। कितने स्लॉट में? तीन स्लॉट में जाएगा। तीन स्लॉट कौन कौन सा? पहला बारह बजे का टाइमिंग फिक्स है, दूसरा जाएगा दिन में दो ढाई बजे, ठीक है, और तीसरा जाएगा शाम में पाँच बजे। एक मार्च से इंग्लिश का क्लास आपको वीक में फाइव डेज मिलेगा। कितने डेज मिलेगा? वीक में five days, from Monday to Friday. From Monday to Friday week में पाँच वीडियो आपको मिलेंगे इंग्लिश के, और पांचों ही एवरी डे मिलेंगे आपको शाम में पाँच बजे, प्रत्येक दिन शाम में पाँच बजे, ठीक है। इनके अलावा और कुछ इन्फॉर्मेशन, आप में से कुछ बच्चों को पीडीएफ में दिक्कत होता है, या ऐसे कुछ बच्चे जिनको हमारे बोर्ड पे सॉल्व किए या कराए गए क्वेश्चन में कहीं कोई प्रॉब्लम हो, या और कहीं से आप जो कुछ क्वेश्चन पूछते हैं या बनाते हैं वहाँ पे भी आप लोगों को कुछ बच्चों को दिक्कत जाती है, आप उनके लिए आप हमारे डाउट कम्युनिटी का यूज़ कर सकते हैं जो हमारे वेबसाइट पे अवेलेबल है, या आप हमारे टेलीग्राम चैनल का जो लिंक दिया हुआ उसमें टेलीग्राम चैनल में जाके आप वहाँ टेलीग्राम में भी अपने रिलेटेड सब्जेक्ट के क्वेश्चन को रिलेटेड सब्जेक्ट के फैकल्टी से पूछ के सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो अब बिना किसी डिले के हम आपको थोड़ा सा और बताते चले कि ये जो हम लोगों का वीडियो है ये बिल्कुल निःशुल्क है। अब एक मार्च से जो पांच वीडियो जाएंगे हमारे इंग्लिश के मंडे टू फ्राइडे में शाम के पाँच बजे, ठीक है, उसमें भी उसके पहले भी आखिर तक भी हम लोग आपसे एक रुपया कहीं भी कोई भी चार्ज इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ये बिल्कुल निःशुल्क है। इसका पीडीएफ भी आपको मिलता है, हम लोगों के क्लासेस के पीडीएफ भी हम लोग आपको प्रोवाइड करते हैं। कहाँ पे? तो वो ऐप पे आपको मिल जाता है या वेबसाइट पे भी अवेलेबल है। दोनों में से कहीं से, जहाँ कहीं से भी आपको अच्छा लगे वहाँ से आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और मंडे टू फ्राइडे में हम लोग आपको जो कुछ भी पढ़ाते हैं, हम लोग आपको मंडे टू फ्राइडे में जो कुछ भी पढ़ाते हैं उन सबों पर बेस्ड आपको एक 25 क्वेश्चन का, हर सब्जेक्ट का 25-25 क्वेश्चन का प्रैक्टिस शीट हम लोग प्रोवाइड कराते हैं जो संडे को आपको अवेलेबल होता है, वेबसाइट पे भी ऐप पे भी, ठीक है। तो आप उसका यूज भी कर सकते हैं। फिर आप अपने आंसर को उससे टैली कर सकते हैं और उसमें भी जो डाउट हो तो उसको भी आप हमारे डाउट कम्युनिटी पे पूछ सकते हैं या टेलीग्राम चैनल में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। आइए अब हम लोग अपने वीडियो सेशन को यहाँ से कंटिन्यू करते हैं और बिना किसी डिले के हम लोग चलते हैं सुपरलेटिव डिग्री की तरफ।
यहाँ से देखिए ये सुपरलेटिव डिग्री पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन हैं जिनको हम लोग आज के क्लास में यहाँ से सॉल्व करना शुरू करेंगे। तो इनको हम लोग बनाना शुरू करें। इसके पहले हम आपको थोड़ा सा इसके बारे में कुछ बताते चले, थोड़ा सा रिवाइज भी करवाते चले। पिछले क्लास में हम लोगों ने डिग्री पढ़ना जब शुरू किया था तब हमने आपको बताया था डिग्री कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के। पहला पॉजिटिव डिग्री, दूसरा कॉम्परेटिव और तीसरा सुपरलेटिव डिग्री। ठीक है, अब देखिए इसके बारे में हमने आपको पिछले क्लास में बताया था। पॉजिटिव डिग्री का यूज करते हैं केवल और केवल एक व्यक्ति या वस्तु का गुण या दोष बताने के लिए। ठीक है, कॉम्परेटिव डिग्री का यूज करते हैं सिर्फ दो में से किसी एक को ज़्यादा अच्छा या ज़्यादा बुरा बताने के लिए। और जैसे ही दो से ज़्यादा व्यक्ति या वस्तु की चर्चा हो, दो से ज़्यादा व्यक्ति या वस्तु की चर्चा हो और उसमें से किसी एक को सबसे अच्छा या सबसे बुरा बताना हो, ठीक है, तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं सुपरलेटिव डिग्री। फिर इसके बाद हमने आपको बताया था कि यदि पॉजिटिव डिग्री को एम्फेसाइज करना हो, उस पर जोर डालना हो, उसको हाईलाइट करना हो, तो इसके पहले हम लोग यूज़ करते हैं वेरी का। किसका यूज़ करते हैं? वेरी का यूज़ करते हैं। कॉम्परेटिव डिग्री को यदि हाईलाइट करना हो, एम्फेसाइज करना हो, तो इसके पहले यूज़ करते हैं हम लोग मच का। और सुपरलेटिव डिग्री को यदि हाईलाइट करना हो, एम्फेसाइज करना हो, तो इसके पहले हम लोग यूज़ किसी भी वर्ड का नहीं करते। यहाँ पे ऐसा एम्फेटिक बनाता हुआ या एम्फेटिक का सेंस इसके साथ यूज़ नहीं किया जाता। किसके साथ? सुपरलेटिव डिग्री के साथ। बात समझ में आ गई। चलिए इसके बाद फिर हमने आपको बताया था कि ऐसे adjective जो दो सिलेबल तक के होते हैं उनका पॉजिटिव से कॉम्परेटिव हम लोग बनाते हैं ई आर ऐड करके, सफिक्स के रूप में ई आर, और सुपरलेटिव बनाते हैं ई एस टी ऐड करके। क्या ऐड करके? ई एस टी ऐड करके। जैसे टॉल, तो टॉल का कॉम्परेटिव क्या बनेगा? टॉलर। सुपरलेटिव क्या बनेगा? टॉलेस्ट। ठीक है, लेकिन यदि हम लेते हैं ब्यूटीफुल, ठीक है, तो ब्यूटीफुल का कॉम्परेटिव कैसे बनाएंगे? तो बनाते हैं मोर लगाकर। ऐसा क्यों करते हैं इसके बारे में भी हमने आपको बताया था। क्या बताया था भाई? ऐसे adjective जो दो से ज़्यादा सिलेबल के होते हैं, ऐसे adjective जो दो से ज़्यादा सिलेबल के होते हैं उसका कॉम्परेटिव बनाते हैं हम लोग मोर लगाकर, और सुपरलेटिव बनाते हैं मोस्ट लगाकर। क्या लगाकर? मोर और मोस्ट लगाकर। ये बात समझ में आई। अब इसके आगे फिर हमने आपको बताया था कि इन दोनों ही कॉन्सेप्ट का यूज़ किसी भी एक ही adjective पे, एक ही वर्ड पे एक साथ नहीं किया जा सकता। अर्थात जैसे टॉल का कॉम्परेटिव बनाना हो तो हम मोर टॉलर, मोर टॉलर नहीं लिख सकते। ठीक है, सिमिलरली यदि हैंडसम का बनाना हो तो हम मोर हैंडसमर नहीं लिख सकते। जैसे ब्यूटीफुल का बनाना हो तो मोर ब्यूटीफुलर नहीं लिख सकते। ये बात केवल कॉम्परेटिव पर ही नहीं बल्कि सुपरलेटिव पर भी साइमल्टेनियसली लागू होता है, साथ साथ इस पर भी लागू होता है। ठीक है, जैसे टॉल का बनाना हो सुपरलेटिव तो हम मोस्ट टॉलेस्ट नहीं लिख सकते, ब्यूटीफुल का सुपरलेटिव बनाना हो तो मोस्ट ब्यूटीफुलेस्ट नहीं लिख सकते। इन दोनों में से किसी एक ही कॉन्सेप्ट का यूज़ करना है, कब करना है, किसके साथ करना है, ये बातें अभी सिलेबल के अकॉर्डिंग अभी अभी हमने आपको बता दिया। ठीक है, इसके अलावा एक और बात हमने आपको बताया था पिछले क्लास में, कॉम्परेटिव के साथ हम लोग यूज़ करते हैं प्रीपोजिशन then का। किसका यूज़ करते हैं? ये then preposition होता है। ठीक है, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होता है? प्रीपोजिशन होता है। अब ये देखिए, ये जो सुपरलेटिव डिग्री है, सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम लोग आर्टिकल द का यूज करते हैं। किसका? आर्टिकल द का यूज करते हैं, ठीक है। लेकिन आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे कि कुछ केसेस में सुपरलेटिव डिग्री के पहले आर्टिकल द का यूज नहीं होता, ठीक है। कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे, जैसे लैटिन वर्ड का जो कॉन्सेप्ट हमने आपको, अ, adjective पार्ट वन में पढ़ाया था, वहाँ पे कॉम्परेटिव के साथ देन का यूज़ नहीं किया जाता है, ठीक है। तो यदि अलग-अलग टाइप के एक से ज़्यादा कॉम्परेटिव डिग्री एक साथ आए तो सबको सुटेबल, सबको सुटेबल प्रेपोजिशन देना पड़ता है। जैसे सीनियर के साथ हम लोग क्या लगाते हैं? टू लगाते हैं, तो सीनियर भी आ जाए टॉलर भी आ जाए, ठीक है, तो सीनियर के साथ लगाएंगे टू, टॉलर के साथ लगाएंगे देन। ये बात समझ में आ रही है। और सिमिलरली ये जो हम लोग पढ़ते हैं सुपरलेटिव डिग्री, सुपरलेटिव के पहले यदि कोई पॉसेसिव केस आ जाए, पॉसेसिव केस क्या है भाई, आइए इसको भी हम लोग यहीं पे समझते चलते हैं। देखिए पॉसेसिव केस दो प्रकार से बनता है। जैसे प्रोनाउन का जो टेबल हमने आपको पढ़ाया था प्रोनाउन में भी, ठीक है, और यहाँ पे adjective पार्ट वन में भी हमने आपको बताया था। क्या बताया था भाई? तो ये आई, ये माई, फिर ये माइन और ये मी। तो इसके बारे में हमने बताया था, ये ऑब्जेक्टिव केस में, ये सब्जेक्टिव केस में। ये होता है पॉसेसिव adjective. क्या होता है? पॉसेसिव adjective. ये होता है पॉसेसिव प्रोनाउन, पॉसेसिव प्रोनाउन, ठीक है। तो ये जो पॉसेसिव adjective का पूरा कॉलम होता है, इसका यूज हम लोग करते हैं नाउन के ठीक पहले, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब इनका दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है? दूसरा कॉन्सेप्ट ये है कि यदि पॉसेसिव adjective हो, क्या हो? पॉसेसिव adjective हो, ध्यान से इसको समझिएगा। पॉसेसिव adjective के बाद यदि यहाँ पे कोई सुपरलेटिव डिग्री आए, क्या है, कोई भी सुपरलेटिव डिग्री आए, तो यहाँ पे इस केस में, इस केस में यहाँ पे इस केस में हम लोग ऐसे सुपरलेटिव के साथ किसी भी आर्टिकल का यूज नहीं करते। ऐसे केस में सुपरलेटिव के पहले हम लोग किसी आर्टिकल का यूज़ नहीं करते। अर्थात हम आपको समझाना यहाँ पे ये चाह रहे हैं कि यहाँ पे किसी भी आर्टिकल का यूज़ तो सुपरलेटिव के साथ हम लोगों का हैबिट बना हुआ है, जहाँ देखे सुपरलेटिव वहाँ लगा दिया आर्टिकल द, यहाँ पे नहीं लगता है। तो ये तो प्रोनाउन का टेबल था, प्रोनाउन के टेबल में ये पॉसेसिव adjective आप सबों ने बचपन से पढ़ा है। अब नाउन का पॉसेसिव केस कैसे बनता है भाई? तो देखिए नाउन का पॉसेसिव केस कैसे बनता है ये भी हम आपको सिखाते हैं। नाउन का सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों के सेम होता है। नाउन में एपोस्ट्रोफी एस का यूज करके बनाते हैं इसका पॉसेसिव। तो यदि एपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ हो तो एपोस्ट्रोफी एस के बाद यदि यहाँ पे कोई सुपरलेटिव आए, यहाँ पे कोई सुपरलेटिव आए, तो यहाँ पे बीच में, यहाँ पे इस जगह पे किसी भी आर्टिकल का यूज हम लोग नहीं कर सकते। यहाँ पे आर्टिकल द का यूज हम लोग नहीं कर सकते, यहाँ पे आर्टिकल द का यूज हम लोग नहीं कर सकते। बात समझ में आ रही है। अब दोनों का एक एक एग्जाम्पल होना चाहिए, यूं ही बातें हजम नहीं होती है।
ठीक है, तो देखिए अब इसको डाइजेस्ट करने का क्या तरीका है, इसका कुछ एग्जाम्पल हम आपको देते हैं। एग्जाम्पल जैसे, एग्जाम्पल जैसे ये देखिए, my best friend, my best friend, ठीक है। हम यहाँ पे ऐसा भी कह सकते हैं Ram's best friend, Ram's best friend, ठीक है। अब ये देखिए इन दोनों सेंटेंसेस में आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे ये बेस्ट क्या है, सुपरलेटिव है, और इस सुपरलेटिव के पहले यहाँ पे देखिए किसी आर्टिकल का यूज़ किया गया, नहीं किया गया। क्यों नहीं किया गया? क्योंकि ये है पॉसेसिव में, यहाँ पे ये है पॉसेसिव में, इसलिए यहाँ भी कोई आर्टिकल नहीं, यहाँ भी कोई आर्टिकल नहीं, ठीक है। और यदि जानबूझकर आप यहाँ पे किसी भी आर्टिकल का प्रयोग करना चाहेंगे तो जैसे ही आप यहाँ पे आर्टिकल का यूज़ करेंगे सेंटेंस हो जाएगा ग्रामेटिकली इनकरेक्ट, ठीक है। तो इन सारे रूल्स एंड कॉन्सेप्ट पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, आपको इसको ध्यान रखना चाहिए, आपको इसको याद रखना चाहिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और चलते हैं हम लोग सीधा स्लाइड में, देखते हैं अपने क्वेश्चन को। यहाँ पे देखिए the lack of regular academic, अब देखिए इसमें सेंटेंस को हम नहीं भी पढ़े तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों नहीं फ़र्क पड़ता है भाई? आप देखिए यहाँ पे जहाँ पे फिल करना है उसके पहले आर्टिकल द लगा हुआ है, ऑप्शन को जरा रीड कीजिए। ये देखिए सारे हैं तो adjective, ये लो पॉजिटिव डिग्री, लोअर कॉम्परेटिव, और ये लास्ट सीक्वेंस बताता है, ठीक है। तो यहाँ सीक्वेंस की कोई ज़रूरत नहीं है। शेयर ऑफ स्टूडेंट आप केवल इतना ही पढ़ लीजिए। अब सीधी सी बात है कि आर्टिकल द के साथ क्या यूज करते हैं, कौन सा डिग्री, सुपरलेटिव डिग्री। एक ही ऑप्शन है सुपरलेटिव का, आंसर बन गया लोएस्ट। अगले क्वेश्चन में चलते हैं द डैश पार्ट, यहाँ भी देखिए आर्टिकल द का यूज किया गया, जरा ऑप्शन देखिए। प्राइमरी मतलब प्राथमिक, मेजर बड़ा या बहुत बड़ा, फनीएस्ट सुपरलेटिव, रियल पॉजिटिव, तो ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, एक ही ऑप्शन सीधा इसको उठाइए पुट कर दीजिए, यानी कि हमारा आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आइए और इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखिए। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, तो सबसे पहले हम लोग डिग्री देखें। ये देखिए आपको डिग्री क्या दिखाई दे रहा है, शार्पेस्ट यानी सुपरलेटिव ईएसटी लगा हुआ है, ठीक है, ईएसटी लगा हुआ है यानी ये क्या है, सुपरलेटिव। अब सुपरलेटिव के पहले यहाँ कौन सा डिग्री, कौन सा आर्टिकल लगा हुआ है, तो आर्टिकल लगा है ए। सुपरलेटिव के पहले आर्टिकल ए का यूज होता है क्या? आप बचपन से जानते हैं नहीं, बचपन से आप जानते हैं सुपरलेटिव डिग्री ऑफ adjective के पहले कौन सा आर्टिकल आता है, आर्टिकल द आता है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में जरा देखिए अलग अलग ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, अर्थात इस क्वेश्चन में हमें वो सेक्शन चूज करके बताना है जिसमें ग्रामर की गलती है, जिसमें ग्रामर की गलती है, जो ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है, वो सेक्शन हमें बताना होता है। तो देखिए ये जो शार्पेस्ट है ये वाला ऑप्शन ढूंढ लीजिए, ये देखिए आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अगले क्वेश्चन में ये भी देखिए आपके सीजीएल 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है, और देखिए क्वेश्चन कितना आसान है, कितने आसानी से ये बनेगा। ये देखिए द, और इसके बाद ये नियरर, तो नियर, नियरर, नियरेस्ट, तो नियरर कौन से डिग्री में है? कॉम्परेटिव। आर्टिकल द के बाद कौन सा डिग्री आएगा? सुपरलेटिव। आप ऑप्शन जरा देख लीजिए, तो एरर हमारा नियरर वाले में, नियरर वाला ऑप्शन कहाँ है? अच्छा, इसमें हमें करेक्शन चाहिए था, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का ये क्वेश्चन है। अब यहाँ देखिए नियरेस्ट सुपरलेटिव डिग्री एक ही है, और इसके पहले यहाँ देखिए द लगा हुआ है, ये द है, ये पॉजिटिव डिग्री इनकरेक्ट, ये पॉजिटिव डिग्री, इसके पहले आर्टिकल ए, और वहाँ जरूरत किसकी है हमें? सुपरलेटिव की। तो आंसर क्या बना? आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब आप में से यदि किसी स्टूडेंट को डाउट हो कि पता नहीं सर ये बता तो रहे हैं या यहाँ पे लिखा हुआ सर दिखा तो रहे हैं कि ये सीजीएल 2019 में पूछा गया है, अब पता नहीं ये पूछा गया है भी या नहीं, हो सकता है आप में से कुछ बच्चों को ऐसा डाउट हो सकता है। तो हम आपको बताते चले, आपको हमारी बात पे जरा सा भी भरोसा करने की एक परसेंट भी ज़रूरत नहीं। अब इसको दूर करने के लिए आप क्या करेंगे, आप यदि किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो हर एग्ज़ाम का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का कुछ बुक कलेक्शन आपको मार्केट में हर जगह मिलता है। ठीक है, आप वहाँ से प्रीवियस ईयर पेपर को उठा लीजिए। ठीक है, तो प्रीवियस ईयर वाले बुक को उठा लीजिए, उसमें ये सारे क्वेश्चन आपको दिखाई पड़ जाएंगे। ठीक है, अब प्रीवियस ईयर से ही हम आपको क्यों पढ़ाते हैं, क्योंकि हम लोग जिस पैटर्न को फॉलो करते हैं, जिस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं या जो कॉन्सेप्ट हम आपको बताते हैं उस पर बेस्ड आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं या नहीं आते हैं, ये जानना हम सबों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, इसलिए हम लोगों के लिए प्रीवियस ईयर को बनाना जरूरी है, वरना ऐसा नहीं हो कि क्वेश्चन किसी और पैटर्न के पूछे जाते हों एग्जाम में और हम किसी और पैटर्न में आपको लेकर चले जा रहे हैं। मज़ा बहुत आएगा लेकिन क्वेश्चन एक भी एग्जाम का बनेगा नहीं। ठीक है, तो हम लोगों के पढ़ने पढ़ाने का उद्देश्य क्या होता है या क्या होना चाहिए, ये होना चाहिए कि हम इस तरीके से पढ़े और सिर्फ उतना ही पढ़े जिससे हमारा सिलेक्शन हो जाए। क्लियर? बहुत ज़्यादा पढ़ के अपने आप को एग्जाम में जाके फेल नहीं करवाना है, अपना रिजेक्शन नहीं करवाना है। क्लियर? चलिए, तो अब इनके बाद हम लोग यहाँ से थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अब देखिए हम लोग को पढ़ना है डबल कॉम्परेटिव। अब ये डबल कॉम्परेटिव क्या है? सबसे पहले डबल का मीनिंग क्या होता है? तो डबल का मीनिंग होता है दो। क्या होता है डबल का मीनिंग? दो। अब डबल कॉम्परेटिव, कॉम्परेटिव डिग्री अभी अभी हमने आपको रिवाइज करवाया, पिछले क्लास में भी हमने आपको पढ़ाया था, और आप इस डिग्री को, कॉम्परेटिव डिग्री को बचपन से जानते भी हैं। अब इसमें करना क्या है, देखिए जनरली यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट यूज होता है, जैसे गुड का कॉम्परेटिव क्या होता है, बेटर होता है। ठीक है, किसी भी कॉम्परेटिव डिग्री के साथ, किसके साथ, किसी भी कॉम्परेटिव डिग्री के साथ। देखिए यहाँ पे ये हम लोग को सीखना है, कॉम्परेटिव डिग्री के साथ सामान्य तौर पे यहाँ पे आर्टिकल द का यूज नहीं होता है।
पहला कॉन्सेप्ट। लेकिन कुछ कंडीशंस में होता है, कहाँ कहाँ होता है ये हम आपको समझाते चलें। देखिए कहाँ कहाँ होगा, तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट कि ये देखिए, ये एक वर्ड है फॉर्मर। फॉर्मर के लास्ट में देखिए क्या लगा हुआ है, ईयर लगा हुआ है, ठीक है। और ये देखिए latter, L A double T E R, latter, इसके लास्ट में क्या लगा हुआ है, ईयर लगा हुआ है। ये दोनों ही कॉम्परेटिव डिग्री में है, लेकिन इन दोनों के पहले हम लोग यूज करते हैं आर्टिकल द। इस पर बेस्ड आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। इसके पहले भी यूज करते हैं हम लोग आर्टिकल द, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है। फॉर्मर का यूज करते हैं दो में से पहले वाले का सेंस एक्सप्रेस करने के लिए, लेटर का यूज करते हैं दो में से बाद वाले का सेंस एक्सप्रेस करने के लिए। अब एक एग्जाम्पल होना चाहिए, ऐसे बात समझ में आती नहीं है हम लोगों को, हम लोगों का हैबिट ही ऐसा है। तो देखिए अब इसका एग्जाम्पल, जैसे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, I hate, I hate both Mister Lalu, both Mister Lalu and Advani, and Advani, because, because the former, because the former, because the former cheats Muslims, because the former cheats Muslims and, and the last, and the last cheats Hindus, ठीक है। अब यहाँ पे जरा आप ध्यान से देखिए एरर कहाँ पे पूछा गया, कैसे पूछा गया, इसको हम लोग कैसे इम्प्रूव करेंगे। सबसे पहले इस सेंटेंस में देखिए यहाँ द फॉर्मर दिखाई दिया, फॉर्मर के पहले क्या लगा हुआ है, द लगा हुआ है, फॉर्मर के लास्ट में क्या लगा हुआ है, ईयर लगा हुआ है, अर्थात ये कॉम्परेटिव में है। हम चेक करें कॉम्परेटिव का यूज़ करेक्ट है या नहीं। सबसे पहले ये मिस्टर लालू और ये मिस्टर आडवाणी हो गए, व्यक्ति कितने हुए, दो, दो के लिए क्या यूज़ करते हैं, कॉम्परेटिव, मतलब ये सही है। और फॉर्मर का मतलब क्या है, लालू, ठीक है। अब यहाँ देखिए लास्ट यूज़ किया गया, यहाँ पे लास्ट यूज होगा क्या, नहीं होगा, क्योंकि दो में से पहले वाले का सेंस तो फॉर्मर एक्सप्लेन कर लिया, लेकिन अब दो में से बाद वाले का सेंस एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग लास्ट का नहीं बल्कि यूज करते हैं लेटर का। तो हमें लास्ट की जगह क्या लिखना होगा, लास्ट की जगह हमें लिखना होगा लेटर। बात समझ में आ रही है। तो एरर दो प्रकार से देगा, या तो यहाँ लास्ट देगा या लेटर दिया रहेगा तो इसके पहले द मिसिंग होगा, और अगर फॉर्मर के साथ द लगा हुआ, लेटर के साथ द लगा हुआ है तो इस सेक्शन में कहीं कोई एरर नहीं होता है, ठीक है। चलते हैं यहाँ से आगे अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। अगला कॉन्सेप्ट हमारा क्या है, ये देखिए। अगला कॉन्सेप्ट है कि हम लोग दो बार कॉम्परेटिव डिग्री का यूज करेंगे। कितनी बार, दो बार कॉम्परेटिव का यूज करेंगे। एक ही सेंटेंस में हम लोग दो बार कॉम्परेटिव डिग्री का यूज करेंगे with article the, with article the, दोनों बार आर्टिकल द के साथ यूज करेंगे। अब इनका कंडीशन क्या है, इसको हम लोग जरा समझते चलें।
क्या कंडीशन है, कब ऐसा करते हैं। यहाँ पे देखिए ग्रामर के जितने रूल हैं सारे टूटते हुए नजर आ रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम लोगों को रूल में ये पढ़ना होता है कि कॉम्परेटिव के पहले आर्टिकल द का यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन देखिए यहाँ पे आर्टिकल द का यूज़ हो रहा है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब क्यों हो रहा है, इसका यूज़ हम लोग कहाँ पे करते हैं, किस कंडीशन में करते हैं, आइए इसको हम लोग समझते हैं। देखिए इनका कंडीशन क्या है। किसी भी दो व्यक्ति या वस्तु, किसी भी दो व्यक्ति या वस्तु के क्वालिटी में, गुण या दोष में एक साथ, एक साथ साइमल्टेनियसली या तो इंक्रीज हो या डिक्रीज हो, या एक इंक्रीज हो दूसरा डिक्रीज, पहला डिक्रीज दूसरा इंक्रीज। ठीक है, ऐसी अगर घटना किसी भी दो व्यक्ति या वस्तु के रेफरेंस में घटती है तो हम लोग ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए दो बार कॉम्परेटिव डिग्री का यूज करते हैं विथ आर्टिकल द। अब दोनों का कॉम्परेटिव ईआर वाला हो सकता है, दोनों का कॉम्परेटिव मोर वाला हो सकता है, दोनों का कॉम्परेटिव अलग-अलग हो सकता है, एक में ईआर लगा हो एक में मोर लगा हो, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। बात समझ में आ रही है। चलिए अब इनका एक एग्जाम्पल होना चाहिए। एग्जाम्पल हम आपको समझाते चले। हम लोगों ने बचपन से पढ़ा है साइंस में, जैसे जैसे हम लोग सी लेवल से, समुद्र तल का जो लेवल होता है, गहराई होती है, उसे जैसे जैसे हम लोग ऊपर की तरफ चलते हैं ठंडा बढ़ता जाता है। ठीक है, तो हम लोग इसको सेंटेंस में कैसे यूज करते हैं, सेंटेंस में यूज करते हैं the higher, the higher we go, the higher we go, the cooler, the cooler it becomes, the cooler it becomes. ठीक है, अब यहाँ देखिए इसमें आपको क्या देखने को मिल रहा है भाई, the plus comparative, the plus comparative. अब इसमें एरर कहाँ पूछा जाता है इसको सीखे हम लोग। मैक्सिमम टाइम, मैक्सिमम टाइम इस सेक्शन में एरर मिलता है, द वाले में द मिसिंग होता है, तो या तो इसमें एरर पूछेगा या इसमें एरर पूछेगा। ठीक है, और अगर ये राइट साइड वाला पार्ट करेक्ट होगा, द प्लस कॉम्परेटिव यहाँ पे लिखा हुआ होगा, तो कभी-कभी यहाँ पे एरर पूछा जाता है इस वाले पार्ट में, या तो द मिसिंग होगा या तो यहाँ पे कॉम्परेटिव मिसिंग होगा। जैसे आपके SSC exam में एक क्वेश्चन पूछा गया, क्या क्वेश्चन पूछा गया भाई, the more, the more, the more, uh, electricity, the more electricity we use, we use, यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया था higher, higher will be higher will be its bill. अब जरा आप ध्यान दीजिए इस क्वेश्चन में कहाँ पे एरर है, तो बड़ा सिंपल सा बात है। यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, द प्लस कॉम्परेटिव, तो अगले पार्ट में भी आना चाहिए द प्लस कॉम्परेटिव। तो यहाँ देखिए कॉम्परेटिव तो दिख रहा है, आर्टिकल द मिसिंग है, तो इस क्वेश्चन को ठीक करने के लिए हमें यहाँ पे क्या करना होगा, आर्टिकल द का यूज करना होगा। We simply use article the here. Clear, बात समझ में आ गई। तो अब आइए इन सारे रूल्स को सीखने के बाद इन पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करना शुरू करते हैं। ठीक है, तो चलते हैं हम लोग अपने स्लाइड में, सॉरी चलते हैं हम लोग अपने स्लाइड की ओर। और अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग कुछ क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन हम लोगों को क्या देखने को मिला, the path grew steeper as we climbed higher. जैसे जैसे ऊंचाई की तरफ हम लोग चलते गए, जो पाथ था, जो रास्ता था, वो कैसा होता गया, तीखा होता चला गया। अब ये स्टीप स्टीपर क्या होता है भाई, इसको ज़रा समझिए आप। जैसे मान लीजिए हम लोग पहाड़ पहाड़ पे या किसी भी ऊंचाई पे चढ़ते हैं तो ऊंचाई इस तरीके से धीरे धीरे इंक्रीज कर सकती है। ठीक है, तो ये नॉर्मल सा है, ये होगा ही। लेकिन यदि यदि ऊंचाई इस तरीके से बढ़े, ऊंचाई इस तरीके से बढ़े, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, खड़ी ऊंचाई कहते हैं। इसी को हम लोग इंग्लिश में कहते हैं स्टीप। ठीक है, जैसे आप कभी-कभी सड़कों पर ड्राइविंग करते हैं, जब आप कभी लॉन्ग ड्राइव पे होते हैं तो कभी-कभी आप देखेंगे कहीं-कहीं पे आपको ऐसा टर्न देखने को मिलता है, कहीं-कहीं पे आपको इस तरीके का टर्न देखने को मिलता है। तो इसी टर्न को हम लोग क्या कहते हैं, स्टीप टर्न। क्या कहते हैं, steep turn, S T double E P, steep turn. तीखा मोड़ हिंदी में लिखा होता है, तीखा मोड़, तीखा मतलब मिर्ची नहीं कि तीखा होगा, ठीक है, इस तरीके का होता है। वही यहाँ पे यूज किया गया है। तो कुल मिला के ये सेंटेंस हमारा सही है। ठीक है, इसका आंसर क्या बनेगा, इसका आंसर बनेगा नो एरर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में देखें, ये द मोर दिखाई दिया, यानी द प्लस कॉम्परेटिव। अगले पार्ट में देखें द प्लस पॉजिटिव डिग्री, क्या करें, द स्वीटर बना दें। क्या करें यहाँ पे हम लोग, तो यहाँ पे हम लोग स्वीट का बना देंगे कॉम्परेटिव द स्वीटर. ठीक है, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में देखें ये द ब्राइटर मिला, और फिर देखें ये द मिला और ये हैप्पियर मिला, ये भी द प्लस कॉम्परेटिव, ये भी द प्लस कॉम्परेटिव। सेंटेंस में कोई एरर नहीं, आंसर बना नो एरर। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, कुछ और क्वेश्चन को देखें। यहाँ पे the sooner they go the plus comparative और द प्लस सुपरलेटिव, सुपरलेटिव को किसमें कन्वर्ट करना होगा, कॉम्परेटिव में आंसर क्या बनेगा, the better. Next the more और फिर यहाँ मिला मोर, तो क्या करें, द मोर, इधर भी द मोर, इधर भी द मोर. ऑप्शन देखिए द मोर, द मोर, यहाँ देखिए मोर लगा हुआ है, यहाँ द मोर है, यहाँ द मोर है, यहाँ पे मोर के पहले द मिसिंग है, तो ये नहीं होगा। आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन को आप बना सकते हैं। अभी ये सारे क्वेश्चन आप ऐसे ही सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। इसमें देखिए पॉसेसिव adjective की गड़बड़ी है, क्या गड़बड़ी है इसमें, ये देखिए द प्लस कॉम्परेटिव मिला और फिर आगे देखिए ये द प्लस कॉम्परेटिव मिला, तो ये वाला पार्ट तो करेक्ट हो गया। अब इसमें देखिए बोला क्या है, the more energy we give to a particular thought, यदि किसी एक विशेष, किसी एक विशेष चीज़ों पे हम लोग ज़्यादा फोकस करें, ठीक है, तो उसके बारे में चर्चा की गई है, तो उससे रिलेटेड आपका जो फिजिकल वर्ल्ड होगा उससे रिलेटेड किससे, जिस पे आप फोकस करेंगे, तो जिस पे फोकस करेंगे ये थॉट कैसा है, सिंगुलर, तो यहाँ पे adjective कैसा आएगा, सिंगुलर। तो यहाँ पे देयर की जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे, देयर की जगह हम लोग यूज़ करेंगे इट्स, I T S, ठीक है। अब यहाँ पे भी आप में से कुछ बच्चों को डाउट होता है, क्या डाउट होता है भाई, ये भी हम आपको समझाते चले। कुछ बच्चों को डाउट होता है कि सर ये इट्स हमारे एग्जाम में दो प्रकार से यूज होता हुआ दिखाई पड़ता, एक ऐसा वाला और एक ऐसा वाला, एक ऐसा वाला और एक और एक ऐसा वाला, एपोस्ट्रोफी, ठीक है। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस है, ये देखिए, ये होता है पॉसेसिव adjective, क्या होता है, ये होता है पॉसेसिव adjective होता है, क्या होता है ये पॉसेसिव adjective होता है। इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है इट इज, इसका मीनिंग होता है इट इज। ये हमेशा नाउन के पहले आता है और ये सेंटेंस में आता है, ठीक है, सेंटेंस में ये बिगिनिंग में यूज किया जाता है, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो दोनों का एक यूज एक दूसरे की जगह आप मत कीजिएगा, आप संभल के कीजिएगा। तो चलते हैं, अब इस तरीके के क्वेश्चन को आप बनाना सीख चुके हैं, इस तरीके के रिमेनिंग क्वेश्चन को आप बना सकते हैं। अब यहाँ पे आते हैं go get become plus comparative degree. देखिए गो गेट बिकम के बाद क्या आता है, कॉम्परेटिव डिग्री आता है। अब इसका यूज किस तरीके से आपके सेंटेंस में देखने को मिलता है, हम इसकी चर्चा करते चले। यदि किसी भी एक ही व्यक्ति के, यदि किसी भी एक ही व्यक्ति के, किसी भी व्यक्ति हो या वस्तु हो, कोई भी हो, यदि किसी भी एक ही व्यक्ति या वस्तु के किसी भी एक ही गुण या दोष में जो भी क्वालिटी हो उसकी, उसमें कंटिन्यूअस लगातार बिना रुके इंक्रीज या डिक्रीज दिखाना हो, इंक्रीज या डिक्रीज दिखाना हो, तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग गो गेट बिकम के साथ यूज करते हैं कॉम्परेटिव डिग्री। अब ये कैसे यूज होता है जरा ध्यान दीजिए। तो दो बार कॉम्परेटिव हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं, दो बार हम लोग कॉम्परेटिव का यूज करते हैं, कॉम्परेटिव एंड कॉम्परेटिव, इस तरीके से यूज होता है। जैसे कोरोना के बाद, जैसे कोरोना जब आया तब से पूरे दुनिया का जो वर्ल्ड लेवल है, पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी चरमराई हुई है, गड़बड़ हो गई है। अभी देखिए जो रसिया यूक्रेन टेंशन चल रहा है, ठीक है। अब यदि इसमें नेटो या हिंदी में जिसको हम लोग कहते हैं नाटो, ठीक है, तो नाटो हो या अमेरिका हो, यदि वो रूस के साथ वॉर करता है, ठीक है, रसिया के साथ यदि उनका वॉर होता है, यूक्रेन वॉर अगर होता है, तो इससे न सिर्फ रसिया, न सिर्फ अमेरिका या नाटो, बल्कि पूरे ग्लोबल लेवल की जो इकोनॉमी है वो डाउन होगी। तो सबसे पहले अब आप जरा यहाँ पे ध्यान दीजिए, कोरोना के बाद से पूरी दुनिया की इकोनॉमी चरमराई हुई है और लगातार कोरोना आता रहा, एक साल, अगले साल, फिर अगले साल, इस तरीके से अपने देश भारत में भी तो देखिए हम लोगों का जो इकोनॉमिक लेवल है, आर्थिक पक्ष है, वो लगातार खराब होता चला गया, ठीक है। कभी-कभी आप सुनते हैं किसी एक व्यक्ति या किसी बिजनेस के बारे में कि वो लगातार इंक्रीज होता चला गया, जैसे आईटी सेक्टर, पूरे दुनिया का जो आईटी सेक्टर है जब से कोरोना हिट किया उसके बाद से लगातार आईटी सेक्टर बूम करता चला जा रहा है। बात समझ में आ रही है? तो लगातार इंक्रीज हो रहा है, उसमें इकोनॉमी में लगातार डिक्रीज देखा जा रहा है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इस प्रकार की चीज़ों को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं कॉम्परेटिव एंड कॉम्परेटिव किसके साथ, तो गो गेट बिकम के साथ, ठीक है। जैसे हम लोग यूज़ करते हैं he is getting, he is getting wiser and wiser, wiser and wiser. ये भी कॉम्परेटिव, ये भी कॉम्परेटिव, बीच में लग गया एंड, ठीक है। और ये क्यों लगा, तो ये गेट के कारण लगा। अब गेट कहाँ था, यहाँ था। तो गो गेट बिकम इन तीनों में से कोई भी हो, उसके बाद इस प्रकार का कंटिन्यूअस यदि इंक्रीज या डिक्रीज दिखाना हो तो इसको एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग दो बार यूज करेंगे कॉम्परेटिव डिग्री विथ एंड, ठीक है। बात समझ में आई। अब चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग कुछ और कॉन्सेप्ट की तरफ और इन पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखें, people have got so addict. अब एडिक्ट क्या है? टू देयर वर्चुअल लाइफ. जैसे हम लोग मोबाइल वगैरह या जो सोशल मीडिया है उसके यदि हम आपके साथ बात करें तो आप अपने डेली लाइफ से कंपेयर करके देखिए। जब मोबाइल नहीं था तो हम लोगों के पास कोई ऐसा एडिक्शन नहीं था, ठीक है। लेकिन जब से ये मोबाइल आ गया, सोशल मीडिया आ गया, हमारा आपका मैक्सिमम इंटेंशन वही रहता है, ठीक है। और इस तरीके से हम लोगों ने अपने डेली लाइफ के शेड्यूल को ख़राब कर लिया। बात समझ में आई? ऐसा हम लोगों के अंदर एक एडिक्शन क्रिएट हो गया। अब जरा ध्यान दीजिए तो यहाँ पे हैज़ हैव के साथ ये वर्ब का थर्ड फॉर्म और गेट के बाद आता है वर्ब का थर्ड फॉर्म, और ये भी काम करता है adjective का। किसका काम करता है? adjective का काम करता है। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर क्या बनेगा? तो हमारा आंसर बनेगा addicted. People have got so addicted. देखिए गेट के बाद ये भी एक छोटा सा रूल है, आप इसको याद रख सकते हैं। गेट के बाद यदि कोई वर्ब आता है तो इसमें हम लोग यूज़ करते हैं मेन वर्ब को रखते हैं हम लोग थर्ड फॉर्म में। और ये काम किसका करता है? तो ये जनरली काम करता हुआ नजर आता है adjective का। किसका? adjective का। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं अब कुछ अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। अब हम लोगों को पढ़ना है adjective ऑफ नंबर। तो अब हम लोग थोड़ा चलते हैं बोर्ड की तरफ और समझते हैं कि ये adjective ऑफ नंबर का जादू क्या है, इनका गेम क्या है, पूरा इनका माजरा क्या है। तो आइए इनके माजरे को हम लोग समझना शुरू करते हैं। देखिए जैसा कि हमने आपको पिछले क्लास में बताया था, adjective पार्ट वन में बताया था कि बचपन से हम लोगों ने पढ़ा है adjective क्या होता है भाई, तो गुड बैड, ठीक है, टॉल है, शॉर्ट है, नाटा है, मोटा है, पतला है।
या फिर उसके आगे हम लोगों ने पढ़ा रेड पिंक वगैरह वगैरह, जैसे गोरी है कलाइयाँ, हरी हरी चूड़ियाँ वगैरह वगैरह। जैसे आपने पढ़ा शहर की लड़की, ठीक है, गाने में सुनते हैं आप। तो ये तो adjective होता ही है। हमने adjective के फर्स्ट लेक्चर में इसका डेफिनेशन को क्लियर करते हुए बताया था कि क्वालिफाई का मीनिंग होता है टू गिव सम इंफॉर्मेशन। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग, जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, हम लिखते हैं यहाँ पे टू बॉल्स। अब ये देखिए ये बॉल क्या है, नाउन है, और इसके बारे में, इस नाउन के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, उसकी संख्या का बोध करा रहा है। ये क्या है, तो ये adjective. और सिमिलरली हम ऐसा भी तो यूज करते हैं क्रिकेट में, second over, second ball, second ball, और फिर ये बॉल क्या है, नाउन है, ये नाउन के पहले आ रहा है, उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दे रहा है, उसके सीक्वेंस का बोध करा रहा है। इसको भी हम लोग क्या कहेंगे, तो इसको भी हम लोग कहेंगे adjective. अब ये जो adjective ऑफ नंबर है वो क्या होते हैं, adjective ऑफ नंबर जैसे one two three four, one two three etcetera. इनके अलावा भी कुछ और होते हैं, जैसे first, first, second, third etcetera. ये सभी क्या है, ये सारे के सारे adjective ऑफ नंबर है। Adjective ऑफ नंबर दो प्रकार के होते हैं। अब देखिए जब आप ऐसा लिखते हैं, इसका सीक्वेंस बताते हैं, तो आप इसके पहले लिखते हैं article the, the second ball, this is the second ball of this over. आप ध्यान दीजिए, आपके क्रिकेट का जो कमेंट्री आप सुनते हैं उसमें भी इसका यूज होता है, जम के यूज होता है, ठीक है। This is the second ball of this over, इस तरीके से हम लोगों को सुनने को मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पे जरा ध्यान दीजिए क्या क्या चीज़ें हम लोगों को यहाँ से सीखने को मिल रही है। आइए इसको भी हम लोग नोटिस करते चलें। सबसे पहले ये देखिए, ये जो adjective ऑफ नंबर है ये दो प्रकार का होता है। यदि ये संख्या बताने का काम करता है, नाउन या प्रोनाउन की संख्या को ये एक्सप्रेस करता है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन देता है, तो ऐसे adjective ऑफ नंबर को हम लोग कहते हैं कार्डिनल। क्या कहते हैं इसको? कहते हैं कार्डिनल नंबर ऑफ adjective. कौन सा? Cardinal number of adjective. और यदि adjective ऑफ नंबर नाउन के या प्रोनाउन के सीक्वेंस को एक्सप्रेस करता है, किसको? सीक्वेंस, क्रम को, ठीक है, पहला, दूसरा, तीसरा वगैरह वगैरह, ठीक है। जैसे किसी की तीसरी बीवी हो, ठीक है, चौथा फ्रेंड हो, ठीक है, लास्ट जैसे क्रिकेट में हम लोग यूज़ करते हैं fifth ball, sixth ball, first ball वगैरह वगैरह, ठीक है। तो यदि ये सीक्वेंस को एक्सप्रेस करता है तो ऐसे चीज़ों को, ऐसे adjective ऑफ नंबर को हम लोग कहते हैं ऑर्डिनल नंबर ऑफ adjective. क्या कहते हैं? ऑर्डिनल नंबर ऑफ adjective कहते हैं। अब इनका किस तरीके से ग्रामर में यूज करके आपके क्वेश्चन में एरर पूछा जाता है, आप इसको सीखिए।
सबसे पहले यदि adjective ऑफ नंबर संख्या का बोध करा रहा हो तो वन के बाद आने वाला, वन के बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन सब रहेगा सिंगुलर, ठीक है। लेकिन वन को छोड़कर यदि कोई और adjective ऑफ नंबर ऐसा हो, यानी कि कोई भी कार्डिनल नंबर ऑफ adjective यदि वन को छोड़ के कोई भी दूसरा cardinal number of adjective use किया जाए तो उसके बाद आने वाला नाउन और वर्ब सब का सब कैसा रहेगा, सब का सब लिखा जाएगा प्लूरल, ठीक है। जैसे यहाँ देखिए ये वन के बाद टू आ गया, तो यहाँ टू लिखिए, टू हंड्रेड लिखिए, कुछ भी लिखिए, ये जो नाउन आ रहा है ये नाउन कैसा है, प्लूरल है। बात समझ में आ रही है। आगे बढ़ते हैं। ऑर्डिनल नंबर ऑफ adjective के साथ हमेशा हम लोग यूज करते हैं आर्टिकल द का। किसका यूज करते हैं? आर्टिकल द का यूज करते हैं। और इस केस में इनके बाद आने वाला जो नाउन होगा, प्रोनाउन होगा, वो रहेगा सिंगुलर। कैसा रहेगा? सिंगुलर रहेगा, इसमें सी एस नहीं लगेगा। बात समझ में आ गई। अब इनके अलावा कुछ और कॉन्सेप्ट जैसे सीधा क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलता है, वो क्या है, यदि एक से ज़्यादा टाइप का adjective ऑफ नंबर, एक से ज़्यादा टाइप का adjective ऑफ नंबर, जैसे मान लीजिए कि ऑर्डिनल कार्डिनल दोनों adjective ऑफ नंबर एक साथ यूज कर लिया जाए तो इनका सीक्वेंस क्या होगा, तो इसको हम लोग कैसे रखेंगे, इनसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसको हम आपको बताते चले। बहुत पहले एक कपड़े की कंपनी थी जिसका नाम था ओ सी एम। क्या नाम था? ओ सी एम, ठीक है। ये ओ सी एम एक कपड़े की कंपनी थी और इसके पहले लगा हुआ था आर्टिकल द। तो इसका जब ऐड आता था अपने टीवी पे तो लिखा हुआ आता था द ओ सी एम। क्या आता था? द ओ सी एम। अब ओ सी एम में एम को आप काट दीजिए, क्या बचा? द ओ सी। आप याद रखने के लिए यूज रख सकते हैं द ओ सी एम। अब द का मतलब क्या है, यदि adjective ऑफ नंबर दोनों टाइप का, ऑर्डिनल कार्डिनल दोनों यदि एक साथ यूज किया जाए या कहीं भी आपको एक साथ दिखाई पड़े तो उनका सीक्वेंस हम लोग कैसे रखेंगे। सबसे पहले लिखेंगे आर्टिकल द। क्या रखेंगे? आर्टिकल द। उसके बाद क्या रखेंगे? उसके बाद रखेंगे ऑर्डिनल नंबर। क्या रखेंगे? ऑर्डिनल नंबर। और फिर इसके बाद क्या रखेंगे? इसके बाद रखेंगे कार्डिनल नंबर। क्या रखेंगे? कार्डिनल नंबर ऑफ adjective. और उसके बाद आएगा हमारा नाउन। ठीक है, बात समझ में आ रही है। इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन यूज करेंगे और बनाएंगे। जैसे इसका एक एग्जाम्पल होना चाहिए, जैसे हम कहें द, द, द टू, हम एग्जाम्पल लेते हैं, I have, I have learn the two, the two first chapters, chapters of this book, of this, of this book. ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या करना है आपको, बड़ा सिंपल है। सबसे पहले आपको यहाँ देखिए आर्टिकल द दिखाई दिया, ये टू दिखाई दिया, टू क्या है भाई, तो टू है कार्डिनल, ये क्या है ऑर्डिनल। ठीक है, तो हमने क्या बताया था, इसका सीक्वेंस क्या रहता है, द ओ सी एम, यानी इनको हमें रिप्लेस करना होगा किससे, इसकी जगह हमें लिखना होगा द फर्स्ट, The first to. अब क्या हो गया, ये द, ये क्या हो गया ओ सी एम, ये क्या हो गया सी, ऑर्डिनल नंबर फिर कार्डिनल नंबर। बात समझ में आ गई। चलिए अब सीधा चलते हैं, इसके बाद हम लोग अपने स्लाइड पे और देखते हैं कुछ क्वेश्चन को। यहाँ पे देखिए कुछ क्वेश्चन आपको क्या दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है द, ये टू, ये फर्स्ट। क्या करें तो इसको हम लोग लिखेंगे the first two, the first two. यहाँ भी देखिए the two first, the first two. यहाँ भी देखिए इस क्वेश्चन को आप खुद से बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए द थ्री लास्ट, हम लोग क्या करेंगे, लास्ट भी क्या कर, करता है, सीक्वेंस को एक्सप्रेस करता है, यानी लास्ट भी क्या है, लास्ट भी हमारा Adjective ऑफ नंबर है, कौन सा, ऑर्डिनल नंबर। तो क्या करेंगे, द लास्ट थ्री, क्या लिखेंगे, द लास्ट थ्री। ठीक है, तो अब ये काफ़ी आसान टाइप के क्वेश्चन थे, इनको बनाने के बाद अब आप यहाँ आइए, the parting was painful for, तो फॉर होगा बोथ। पार्ट का मतलब क्या होता है, जुदा, जैसे मिलके जुदा कभी होने से दिल क्यों डरता है, रोने से। ठीक है, तो आंसर क्या बनेगा, बोथ, क्योंकि जो जुदाई होगी उसमें गम किसको मिलेगा, दोनों को। जैसे शाहरुख खान काजोल वाला, रानी मुखर्जी वाला आपने देखा, कुछ कुछ होता है। ठीक है, चलिए तो अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग और कुछ और नए कॉन्सेप्ट की तरफ चलेंगे। अब हम लोग यहाँ से, अब हम लोग चलेंगे little, few, many, much, further, as, as, many, sorry any और सम की तरफ। इनके बारे में हम लोग सीखते चले। देखिए इनके बारे में कुछ कॉन्सेप्ट बड़ा आसान है। सबसे पहले कि एनी का यूज होता है, सॉरी, सबसे पहले कि एनी का यूज़ कहाँ होता है, तो एनी का यूज होता है नेगेटिव सेंटेंस में। कैसे सेंटेंस में, नेगेटिव सेंटेंस में या इंटेरोगेटिव सेंटेंस में। कैसे सेंटेंस में, इंटेरोगेटिव सेंटेंस में। तो सेंटेंस यदि नेगेटिव हो या नेगेटिव सेंस को एक्सप्रेस कर रहा हो या सेंटेंस में कोई नेगेटिव वर्ड लगा हो, तो हम लोग प्रेफर करेंगे कि वहाँ पे यदि हमें सम और एनी दोनों लिखा हुआ दिखाई दे तो हम लोग यूज़ करेंगे एनी का। ठीक है, दूसरी बात सम, सम के बारे में हमारा आपका बचपन से एक माइंडसेट बना हुआ है कि सम का यूज़ करते हैं सिर्फ और सिर्फ काउंटेबल नाउन के साथ, जो गलत है। सम का यूज़ काउंटेबल नाउन के साथ भी होता है, सम का यूज़ अनकाउंटेबल नाउन के साथ भी होता है। ठीक है, जैसे चीनी कम है, थोड़ा सा और चाहिए, some sugar is needed, sugar क्या है, uncountable, some water is needed. ठीक है, बात समझ में आ रही है। ये देखिए some, some amount of money, little amount of money, तो अभी हम लिटिल और फ्यू की तरफ नहीं जा रहे हैं। ठीक है, सम मनी, अब ये मनी क्या है, तो मनी अनकाउंटेबल नाउन। आप में से कुछ बच्चों को कुछ जगहों पे डाउट होता है, कहाँ कहाँ डाउट होता है भाई, जैसे ये मनी के रेफरेंस में आप में से कुछ बच्चों को डाउट है कि मनी काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है, तो हम आपको बताते चले कि ये अनकाउंटेबल है। क्या है, अनकाउंटेबल है। क्यों है अनकाउंटेबल, इसकी चर्चा हमने आपके साथ नाउन में करी थी। ठीक है, अब इसको आप ठीक से ज़रा समझ लीजिए। आपके पॉकेट में जो नोट होता है, जो पैसे होते हैं, जो रुपए होते हैं, उसको आप निकालिए, निकाल के देखिए उस पर क्या लिखा हुआ है, उस पर रुपया लिखा हुआ है। ठीक है, अब यदि आप अमेरिका के नोट को निकाल के देखेंगे तो आप देखेंगे कि उस पर क्या लिखा हुआ है, डॉलर लिखा हुआ है। ठीक है, बात समझ में आ रही है।
यदि करेंसी मेंशन है, करेंसी उसमें मेंशन किया गया है, then it is countable, without currency money is uncountable. बात समझ में आ गई। दूसरा डाउट है आपको कहाँ पे, चाँद, सितारे, फूल और खुशबू, ये तो सारे पुराने हैं। अब ये जो स्टार्स हैं, स्टार को लेके आप में से बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन रहता है, तो इस कंफ्यूजन को भी हम आपके साथ दूर करते चलें। स्टार काउंटेबल है, क्या है? काउंटेबल है, बट काउंटलेस है। अब आप में से कुछ बच्चों को फिर नया कंफ्यूजन होगा, ये क्या बताने लगे sir, uncountable is equal to countless, ठीक है, काउंटेबल इज इक्वल टू जो काउंट हो सकता है। भाई यहाँ पे बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, आप इसको ठीक से समझिए। अनकाउंटेबल वो है जिसकी गिनती संभव नहीं है, काउंटलेस वो है जिसकी गिनती की जा सकती है, बट हमारी आपकी योग्यता नहीं है कि हम उसको काउंट कर सकें, हम लोग उसके सारे चीज़ों को काउंट नहीं कर सकते। कैसे, आप ज़रा याद कीजिए, रात में आपके छत से जाके आप यदि किसी, अ, स्टार को देखते हैं तो आपको एक ही स्टार दिखाई पड़ता है या मोर देन वन स्टार दिखाई पड़ते हैं, एक से ज़्यादा दिखाई पड़ते हैं। अब आप उसको काउंट कर पाते हैं कि नहीं, one two three four and so on. जो गैलेक्सी होता है, जो मिल्की वे होते हैं, ठीक है, आकाश गंगा जो होता है, उसमें कितने सितारे होते हैं ये आपको पता होता है या नहीं होता है। सप्तर्षि में कितने तारे होते हैं, कितने स्टार्स होते हैं, ये काउंटेबल है या नहीं। वहाँ पे मेंशन है कि सप्तर्षि में इतने होते हैं, मिल्की वे में इतने होते हैं, गैलेक्सी में इतने होते हैं, वगैरह वगैरह। उनके भी अलग-अलग टाइप्स होते हैं जिसको आप साइंस में पढ़ते हैं। ठीक है, बात समझ में आई। आगे बढ़ें तो स्टार क्या है, स्टार काउंटेबल है, स्टार का सिंगुलर और प्लूरल दोनों संभव है। हमारी बातों पे यदि आपको यकीन नहीं हो तो हम आपको नहीं कहते कि आप ब्लाइंडली हमारे ऊपर फेथ कीजिए। आप कोई भी डिक्शनरी खोल लीजिए, ऑनलाइन ऑफलाइन कोई भी, और आप उसमें जाके गूगल में चेक कर लीजिए what is the plural of star, आपको मिल जाएगा स्टार्स। लेकिन आप वहीं पे लिखिएगा what is the plural of rice, आपको राइसेस लिखा हुआ दिखाई नहीं पड़ेगा। What is the plural of water, आपको वाटर्स लिखा हुआ दिखाई नहीं पड़ेगा। हाँ, नाउन के सेक्शन में आपको जरूर पढ़ना है, वाटर का मीनिंग होता है पानी, और वाटर में यदि एस ई एस लगा दे, यानी वाटर में यदि एस लगा दे, वाटर्स बना दे, तो उसका मतलब होता है ओशन, समंदर। ठीक है, जो आप खलनायक मूवी में सुने थे, सारा समंदर मेरे पास है। क्लियर बात समझ में आई, एक बूंद पानी मेरी प्यास है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम। तो हम अभी आपको यहाँ पे ये समझा रहे थे कि सम का यूज़ काउंटेबल के लिए भी होता है, सम का यूज़ अनकाउंटेबल के लिए भी होता है। तो सम का यूज़ काउंटेबल के लिए भी हम लोग करेंगे और अनकाउंटेबल नाउन के लिए भी हम लोग करेंगे। सी एन मतलब काउंटेबल नाउन, you C N मतलब अनकाउंटेबल नाउन। एनी हो गया नेगेटिव और इंटरोगेटिव में। ठीक है, अब आते हैं फर्दर और फार्दर। यहाँ पे भी एक कन्फ्यूजन है, फर्दर फार्दर क्या है भाई, आइए थोड़ा सा इसको हम लोग समझते हैं। देखिए फर्दर फार्दर क्या है और इसका यूज़ हम लोग कैसे करते हैं। तो फर्दर का मतलब होता है आगे, नेक्स्ट, आगे या नेक्स्ट। अब ये फार्दर क्या होता है? ये फार एक वर्ड है, क्या है? फार एक वर्ड है। ये देखिए ये फार क्या है, तो फार एक वर्ड है। फार का मीनिंग क्या होता है? डिस्टेंट, दूर, ठीक है। फार का कॉम्परेटिव बन के farther, F A R T H E R, farther, ठीक है। अब ये फार्दर क्या है, तो फार्दर का मतलब होता है दूर। जैसे मान लीजिए कि ये मेरा घर है, ठीक है, और यहाँ से ये रेलवे स्टेशन है और ये बस स्टैंड है, बस स्टॉप है, ठीक है। तो ये रेलवे स्टेशन है, ये बस स्टॉप है। मान लीजिए कि यहाँ से यहाँ की दूरी हो चार किलोमीटर और यहाँ से यहाँ की दूरी हो सात किलोमीटर, ठीक है। अब हमसे या आपसे पूछा जाए कि बताइए इसके घर से ये जो कैंडिडेट है जिसका घर यहाँ पे है, इसके घर से, इस घर से रेलवे स्टेशन और ये बस स्टॉप, इन दोनों में से किसकी दूरी ज़्यादा है, तो हम लोग क्या बोलेंगे? Bus stop is farther than railway station from his house. Clear? तो क्या यूज़ करेंगे? फार्दर। इसका यूज़ करते हैं हम लोग दूरी को बताने के लिए। किसको बताने के लिए? दूरी को बताने के लिए यूज़ करते हैं हम लोग फार्दर का। और फर्दर मतलब नेक्स्ट, आगे। मतलब एक बार यदि आपने गलती किया, आपके पापा जी ने आपको डांट दिया, तो आप उनसे प्रॉमिस करते हैं कि ठीक है पापा, हम आपसे प्रॉमिस करते हैं कि इस तरीके की गलती हमसे आगे नहीं होगी। I will not commit, I will not commit any further such type of mistakes, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब इसके आगे कुछ और सीखें। मेनी का यूज़ करते हैं हम लोग काउंटेबल नाउन के लिए, मच का यूज़ करते हैं अनकाउंटेबल नाउन के लिए। तो अनकाउंटेबल जैसे वाटर है, शुगर है, उसके साथ हम लोग यूज़ करेंगे मच का। मेनी का यूज़ करेंगे काउंटेबल के साथ, जैसे बुक है, कपड़ा है, पेन है, वगैरह वगैरह, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये लिटिल क्या है, ये फ्यू क्या है। तो लिटिल और फ्यू की जो कहानी है काफ़ी मज़ेदार है। लिटिल और फ्यू की तरफ चलने के पहले एक और इधर नीचे बचा हुआ एज एज, इसको भी हम आपको एक्सप्लेन करते चले। देखिए इसका कॉन्सेप्ट बड़ा ईजी है। ये एज आएगा तो बीच में हम लोग यूज़ करते हैं पॉजिटिव डिग्री ऑफ adjective. क्या यूज़ करते हैं? पॉजिटिव डिग्री ऑफ adjective का यूज़ करते हैं। Positive degree of adjective, positive degree of adjective का यूज़ करेंगे, पॉजिटिव डिग्री ऑफ adjective का यूज़ करेंगे और फिर यहाँ पे यूज़ करते हैं एज। यानी यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, आप ज़रा इसको ध्यान दीजिए, इस पे नोटिस कीजिए। ये इनका स्ट्रक्चर होता है। कब? जब सेंटेंस पॉजिटिव हो। कैसा हो sentence? If the sentence is positive we use this structure, that is we use as as. But if the sentence is negative, यदि सेंटेंस नकारात्मक हो, नेगेटिव हो, तो वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, वहाँ पे हम लोग इस पहले वाले एज को कन्वर्ट कर देते हैं सो में। किस में कन्वर्ट करते हैं? सो में। और बीच में यहाँ जो पॉजिटिव डिग्री यूज हो रहा था होता ही रहेगा, पॉजिटिव डिग्री ऑफ adjective आया था वो आता ही रहेगा।
इस पे इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा और सेकंड वाला एज जो यूज कर रहे थे वो यूज होता ही रहेगा। अर्थात इस केस में हम लोग यूज करते हैं सो के साथ एज, इसको प्रेफर करते हैं, ठीक है, इसको प्रेफर करते हैं। SSC का यही आपका ट्रेंड है, ठीक है। अब जब से SSC को टीसीएस ने कंडक्ट करना शुरू कर दिया, टीसीएस ने, तो उसमें एक बार क्वेश्चन ऐसा देखने को मिला है, ग्रामर जो हम लोगों को अलाउ करता है वो कहता है कि आप यहाँ पे एज का यूज भी कर सकते हैं, आप यहाँ पे एज का यूज भी कर सकते हैं और आप यहाँ पे सो का यूज भी कर सकते हैं। Both are correct, both are correct. बात समझ में आ रही है। तो अभी भी आपको प्रेफर करना है सो को, किसको? सो को। इसमें एक और कॉन्सेप्ट भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है, आइए वो भी हम आपको यहाँ पे बताते चले। वो क्या कॉन्सेप्ट है, आप देखिएगा कि आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा कि क्वेश्चन आपको दिखाई पड़ेगा as plus positive degree, as plus positive degree, as plus positive degree, आपको यहाँ देखने को मिलेगा as plus positive degree plus as, ठीक है। और इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है इफ नॉट. क्या मिलता है? If not. तो जैसा कि अभी अभी हमने आपको बताया कि यदि सेंटेंस नेगेटिव हो तो हम लोग इस पहले वाले एज को कन्वर्ट करते हैं सो में, यही अभी हमने आपको बताया था। अब क्या है कि जैसे ही आपको यहाँ पे इफ नॉट दिखाई देता है तो इफ नॉट में आपको ये नॉट तो जरूर दिखाई पड़ता है, और जैसे ही आपको नॉट दिखाई पड़ता है आप ये मान लेते हैं कि सेंटेंस हो गया नेगेटिव। सेंटेंस कैसा हो गया? नेगेटिव हो गया। और सेंटेंस नेगेटिव हो गया तो आप फटाक से क्या करते हैं, तुरंत आप इस पहले वाले एज को सो में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। क्यों नहीं करनी है ये समझिए। इसका यूज हम लोग किस बात को बताने के लिए करते हैं, इस, इस स्ट्रक्चर का यूज हम लोग ऐसी बात को बताने के लिए करते हैं। जैसे मान लीजिए ए और बी ये दो कैंडिडेट है, ए और बी ये दो कैंडिडेट है। ए यदि बी से ज़्यादा चालाक नहीं है तो कम से कम उतना चालाक तो है जितना कि बी। ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग इस फॉर्मेट का यूज करते हैं। बात समझ में आ रही है। और दोनों एज एज वाला कब यूज करते हैं, ए उतना ही लंबा है जितना कि B, A is as tall as B, A is as tall as B. इसका एक दो सेंटेंस में एग्जांपल लेते हैं, यूं ही बात समझ में आएगी नहीं, वरना आप में से कई बच्चे कहेंगे कि सर केवल थ्योरी बता के निकल जाते हैं, क्वेश्चन बताते नहीं। देखिए एक example, he is as tall as Ramesh.
ठीक है, अब यहाँ देखिए ही और रमेश, इन दोनों का लंबाई कैसा है, सेम है। अब मान लीजिए हम ही की जगह सी लिख दें, मान लीजिए हमारा इरादा किसी लड़की से उसका कंपैरिजन हो रहा हो, तो इस महिला के फीमेल का इस रमेश के हाइट से क्या रिलेशन है, तो दोनों का हाइट कितना है, सेम है, ठीक है। लेकिन हम यदि कहें she is not as tall as Ramesh, वो रमेश के जितनी लंबी नहीं है। सीधा मतलब है कि इसको आप रीजनिंग में पढ़ते हैं, इस सेंटेंस का सीधा मतलब है कि या तो ये जो लड़की है ये रमेश से ज़्यादा लंबी है या रमेश से लंबाई इसकी कम है। तो रमेश से या तो इसकी लंबाई ज़्यादा है या कम है, इक्वल तो नहीं है। अब जैसे ही यहाँ पे नॉट लग गया तो हमारा जो SSC का ट्रेंड है उसके अकॉर्डिंग हम लोगों को क्या करना है, तो इस साइज को कन्वर्ट कर लेंगे सो में, ठीक है। तीसरा सेंटेंस इफ नॉट वाला भी हम इसी में यूज़ करके आपको दिखाते हैं ताकि आपके सारे कंफ्यूजन हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएं। देखिए she is as tall as tall as she is as tall as Ramesh if if not if not taller than him, ठीक है। अब देखिए इस सेंटेंस में आपको क्या देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे आपको क्लियर देखने को मिल रहा है ये as plus positive degree plus as, यहाँ क्या मिल गया इफ नॉट, ये आगे इफ नॉट है उससे हमें इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ पे दोनों एज एज ही यूज होगा, सेंटेंस इज करेक्ट। बात समझ में आई। इसको एक और फॉर्मेट में लिखा जा सकता है, she is as tall as if not, if not, if not taller than him, या इफ नॉट टॉलर देन या हिम की जगह रमेश, ऐसे भी लिखा हुआ आपको मिल सकता है। तो ये एज एज के सारे कॉन्सेप्ट थे जिसको अभी अभी हम लोगों ने सीखा। अब आइए इसके बाद हम लोग सीखेंगे फ्यू और लिटिल के लिए। तो और फ्यू और लिटिल के बारे में क्या-क्या सीखना है इसको हम लोग थोड़ा सा डिटेल में, ये थोड़ा सा लंबा सा टॉपिक है, आराम से इसको समझना है। सबसे पहला कॉन्सेप्ट कि लिटिल का यूज़ करते हैं या लिटिल फैमिली का यूज़ करते हैं अनकाउंटेबल नाउन के लिए। किसके लिए? अनकाउंटेबल नाउन के लिए। फ्यू का यूज़ करते हैं हम लोग काउंटेबल नाउन के लिए। किसके लिए? काउंटेबल नाउन के लिए, ठीक है। अब इनका डिग्री भी होता है, जैसे ये जो लिटिल है ये लिटिल है पॉजिटिव डिग्री में, कौन से डिग्री में? पॉजिटिव डिग्री में। इसका कॉम्परेटिव क्या होता है? तो लिटिल का कॉम्परेटिव होता है लेस, और इसका सुपरलेटिव क्या होता है? तो इसका सुपरलेटिव होता है लिस्ट। क्या होता है? लिस्ट होता है। बात समझ में आ रही है। अब इस फ्यू का क्या होता है भाई? तो फ्यू ये है पॉजिटिव डिग्री, कॉम्परेटिव होता है फ्यूअर, क्या होता है? कॉम्परेटिव होता है फ्यूअर, और सुपरलेटिव होता है फ्यूएस्ट।
ठीक है। अब ये कॉम्परेटिव है तो इसके साथ देन लगेगा, सुपरलेटिव है इसके पहले आर्टिकल द का यूज होगा। एक बात समझ में आ गई, ठीक है। अब इनमें क्वेश्चन पूछा कैसे जाता है हम उसकी तरफ भी आते हैं, लेकिन पहले इसका जो फंडामेंटल सारा कॉन्सेप्ट है वो हम आपका क्लियर करते चले। देखिए फ्यू और लिटिल में दूसरा क्या डिफरेंस है, तो इनसे एक और तरीके से इनका यूज हम लोगों को देखने को मिलता है। क्या मिलता है, तो मिलता है फ्यू, और फिर मिलता है अ फ्यू, फिर मिलता है द फ्यू, ठीक है, few, a few, the few. और सिमिलरली इसी तरीके से हम लोगों को लिटिल के बारे में भी देखने को मिलता है, little, a little, little, a little, और फिर मिलता है the little, little, a little और द लिटिल। यहाँ थोड़ा गड़बड़ हो रहा है लिखने में, फिर से इसको सुधारते चले हम, लिटिल, अ लिटिल और फिर द लिटिल, ठीक है। अब देखिए इनका यूज कैसे सेंस में होता है, इसका तो हम लोगों को समझ में आ गया कि ये डिग्री में यूज होता है। इनका यूज कहाँ होता है, तो इनका यूज होता है नेगेटिव सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए। किसको एक्सप्रेस करने के लिए? नेगेटिव सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए। नाम मात्रा, नाम मात्र की चीज़ें हो या इतनी कम मात्रा में हो जिससे आपका काम कंप्लीट ही नहीं हो सके, आपका काम चल नहीं सके, अर्थात नेगेटिव सेंटेंस में नेगेटिव टोन में इनका यूज होता है। आर्टिकल ए के साथ इनका यूज होता है पॉजिटिव सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए, मतलब आपके पास चीज़ें इतनी मात्रा में हो कि आपका काम जस्ट कंप्लीट हो सके, जस्ट पूरा हो सके। द के साथ इस फ्यू और लिटिल का यूज हम लोग कब करते हैं, तो द के साथ हम लोग इनका यूज करते हैं ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए जिसमें ये बताना हो कि जितना मेरे पास था सारा का सारा, जो भी मेरे पास था तुझको दे दिया, ठीक है, जो भी था तुझको दे दिया, ठीक है, तो जितना था जो भी था सारा का सारा, ऐसा सेंस एक्सप्रेस करना हो तो यूज करते हैं the few the little. Clear है, बात समझ में आ रही है। अब इनका आपके एग्जाम में कैसे और यूज होता है, तो ये दो प्रकार से इनका यूज होता है, ठीक है। अब इनके अलावा अब गलती कैसे करके आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से पूछा जाता है कि जहाँ पे फ्यू का यूज होना चाहिए वहाँ पे लिटिल का यूज करते हैं, जहाँ पे लिटिल का यूज होना चाहिए वहाँ पे फ्यू का यूज करते हैं, या फिर इस आर्टिकल ए को गायब कर देंगे। सेंटेंस होगा पॉजिटिव टोन का, जैसे हम कहें कि गर्मी के दिन में यदि मान लीजिए हम लोग काफ़ी प्यासे होते हैं और स्कूल कॉलेज से बाहर से कहीं से आप आते हैं, ठीक है, मई के महीने में, मई जून के महीने में जब भयानक गर्मी पड़ रही होती है अपने भारत में, और आप बाहर से कहीं से आते हैं, आपके घर में मम्मी दीदी जो भी होती हैं, आप उनसे कहते हैं कि मम्मी एक गिलास पानी देना, और मम्मी आपको दो बूंद पानी दे, जरा सोचिए आपका काम चलेगा? नहीं चलेगा। तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने वाले, ये वाला फ्यू और लिटिल, काउंटेबल अनकाउंटेबल के अकॉर्डिंग, ठीक है। लेकिन यदि आपके माँ ने कहा कि बेटा देखो सुबह से लाइट कटी हुई है और घर में थोड़ा ही सा पानी है, तो आधा गिलास पानी है, काम चला लो। तो आधा गिलास पानी से आपकी प्यास बुझ तो सकती है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग ए के साथ यूज़ करेंगे, ठीक है। और मान लीजिए आपकी मम्मी ने कहा कि भाई देखो घर में आधा गिलास पानी ही बचा है, आधा गिलास पानी ही बचा है। जैसे मान लीजिए किसी को ठंडा पानी फ्रिज वाला पीने का आदत हो और फ्रिज में पानी डालना हम लोग भूल गए थे, तो आधा गिलास पानी ही बचा है, जितना पानी है सब का सब यही है, ले लो, ठीक है। तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे, द के साथ। बात समझ में आ गई। तो चलिए अब इन सबको समझने के बाद little, few, many, much, further, farther, as, as, any और सम, इनको समझने के बाद अब हम लोग चलते हैं स्लाइड में और हम लोग कुछ क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करना शुरू करते हैं, ठीक है। तो आइए यहाँ पे हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करते चलें और देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या। Mister Sharma is dash kind as his father. देखिए तो हमने क्या बताया था, as plus positive degree plus as, answer क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी। आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी बनेगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन क्या, a school teacher earns fewer salary from a college lecturer. तो स्कूल के जो टीचर हैं उनकी सैलरी कॉलेज के जो लेक्चरर हैं उनसे क्या होगी, कम होगी। अब देखिए कम होगी तो चूँकि दो व्यक्ति की या दो लोगों के सैलरी का कंपैरिजन हो रहा है तो इनकी सैलरी और इनकी सैलरी, ठीक है, कंपैरिजन हो रहा है, दो के बीच हो रहा है, इसलिए कंपैरेटिव डिग्री, तो फीवर तो रहेगा, ठीक है। अब फीवर रहेगा यहाँ पे देखिए, और हम लोग क्या यूज़ कर सकते हैं यहाँ देखिए, fewer salary than, less salary than. देखिए सैलरी होता है भाई काउंटेबल, सैलरी किसमें मिलता है, करेंसी मिलता है, करेंसी क्या है, काउंटेबल है, तो सबसे पहले लेस तो होगा नहीं, ये कैंसिल हो गया, ठीक है। तो ये सी वाला ऑप्शन, थर्ड वाला ऑप्शन क्या हो गया, लेस सैलरी वाला ऑप्शन कैंसिल हो गया। अब नो सब्स्टिट्यूशन, ये यदि सही होता तब तो ठीक होता, ठीक है। अब सैलरी है तो हम लोग फीवर का ही यूज़ करेंगे, लेकिन फीवर के साथ हम लोग क्या यूज़ करते हैं, देन. तो यहाँ देखिए फीवर सैलरी देन, यहाँ पे फ्रॉम का यूज़ किया गया, फ्रॉम का यूज़ नहीं होगा। या फिर हम लोग यूज़ कर सकते हैं अ लोअर सैलरी देन, ठीक है। तो इस सेंस को बताने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, तो एक स्कूल टीचर की जो सैलरी होती है, जो अर्निंग होती है, वो एक कॉलेज लेक्चरर के अर्निंग से कम होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या बनेगा, कम बताना है न कि फ्यू बताना है। तो यहाँ पे उसका मात्रा नहीं बताना है, हमें बताना है कि उससे इसका सैलरी कम होती है। तो कम के लिए क्या यूज़ करें, लो। तो लो का लेस नहीं होता, लो का फ्यू नहीं होता कॉम्परेटिव में, लो का कॉम्परेटिव क्या होता है, लोअर। और यहाँ पे देखिए देन भी लगा हुआ है, इसलिए हमारा आंसर क्या बनेगा, तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। क्या बनेगा, option number D, a lower सैलरी। नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए Sameer gave very less information. देखिए वेरी लेस इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन क्या है? अनकाउंटेबल, अनकाउंटेबल है इसलिए यहाँ पे लेस लगा हुआ है। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले कंपैरिजन हो रहा है क्या? यदि कंपैरिजन हो रहा होगा तो लिटिल का कॉम्परेटिव होता है लेस, और यदि कंपैरिजन नहीं हो रहा है तो हम लोग कॉम्परेटिव डिग्री का यूज़ नहीं करेंगे। Sameer gave very less information to Munir about the progress of the work, ठीक है, तो यहाँ पे लेस का यूज़ नहीं करेंगे। अब हम क्या यूज़ करेंगे? लिटिल का यूज़ करेंगे। देखिए लिटिल कहाँ पे है, ये लेस गलत हो गया, ये भी लेस, ये भी रॉन्ग है, तो एक ही ऑप्शन है लेस का, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए क्लियर है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या, all this boys have come to college without few knowledge of English. अब सबसे पहले नॉलेज क्या है, ज्ञान क्या है भाई? नॉलेज है अनकाउंटेबल, अनकाउंटेबल के साथ फ्यू लगेगा क्या? नहीं लगेगा, ठीक है। और देखिए यहाँ पे एक और चीज़ आपको देखने को मिल रहा है विदाउट। अब देखिए विदाउट क्या है भाई, तो विदाउट एक नेगेटिव वर्ड है और फ्यू भी क्या है, एक नेगेटिव वर्ड है, तो फ्यू तो पहले नहीं होगा। अब या तो हम विदाउट नॉलेज करें या फ्यू को हम लोग किसमें चेंज कर दें, लिटिल में। लिटिल आएगा तो भी विदाउट का यूज़ नहीं होगा, फ्यू रहेगा तो भी विदाउट का यूज़ नहीं होगा, क्योंकि इस तरीके से यदि दो नेगेटिव वर्ड एक साथ यूज़ किए जाएं या किसी भी दो नेगेटिव वर्ड का यूज़ एक ही सेंटेंस में किया जाए तो वहाँ पे डबल नेगेटिव का एरर क्रिएट होता है, ठीक है, इससे बचने की ज़रूरत होती है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? आंसर एरर बताना है किस सेक्शन में एरर है, तो एरर है इस वाले सेक्शन में, फ्यू नॉलेज वाले सेक्शन में। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। We found it dash to climb further due to bad weather and decided to give up the expectation, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा? Exciting, we found it exciting to climb, we found it boring to climb further due to bad weather. भाई मौसम ख़राब है इसलिए हम लोग आगे चढ़ाई करने से, पहाड़ वगैरह पे जो चढ़ना था उस पे चढ़ने से इनकार करते हैं, या कैसा फील करेंगे ज़रा यहाँ पे बताइए क्या हो सकता है answer. We found it dash to climb further, आगे चढ़ाई करने से हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, वी फाउंड इट प्लीजेंट अगर हम डालें further due to bad weather. अब देखिए बैड वेदर है यानी कि सेंस किसका दे रहा है, नेगेटिव सेंस दे रहा है, नेगेटिव सेंस दे रहा है तो क्या हो सकता है, एक्साइटिंग होगा नहीं, ठीक है, प्लीजेंट होगा नहीं, पॉजिटिव वर्ड चलेगा। अब या तो बोरिंग होगा या तो इम्पॉसिबल, तो we find it impossible, boring नहीं होगा भाई, इम्पॉसिबल होगा, खराब मौसम में आप हिमालय पे नहीं चढ़ सकते, ठीक है, तो आंसर क्या बनेगा, इम्पॉसिबल, खराब मौसम के कारण आगे चढ़ाई करना असंभव लग रहा है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग।
यहाँ देखिए इस क्वेश्चन को तो आप बना ही सकते हैं, तो यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में देखें। यहाँ पे देखिए अब ये जो रुपीज़ लिखा हुआ है, रूपी क्या है, करेंसी है, सॉरी रूपी क्या है, करेंसी। अब करेंसी हो गया तो करेंसी के साथ हम लोग क्या यूज करेंगे, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब सेंटेंस का जरा सेंस देखिए, will you lend me few rupees in this hour of need, क्या तुम मुझे इस ज़रूरत की घड़ी में, ज़रूरत के समय में कुछ रुपए उधार दोगे। अब जरा ये बताइए, तो उसको ज़रूरत है, अब ज़रूरत है मान लीजिए कि सौ रुपए की, आप उसको एक का सिक्का पकड़ाइए, पचास पैसे पकड़ाइए, पच्चीस पैसे पकड़ाइए, क्या वो चलेगा? नहीं चलेगा, उसका काम नहीं चल सकेगा। मतलब आप उधार उसको कम से कम उतना तो दीजिए या देंगे जिससे उसका काम हो सके। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इस सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, फ्यू के जगह यूज़ करेंगे अ फ्यू। क्या यूज़ करेंगे, फ्यू की जगह अ फ्यू। तो यहाँ देखिए lend me a few rupees, यानी आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं कुछ और आगे के क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखिए a few moment, the few moment of deliberation give her the solution, मतलब कुछ देर गंभीर रूप से सोचने के बाद उसको जो भी महिला थी या जो फीमेल थी उसको उसका सॉल्यूशन मिल गया। ठीक है, अक्सर हमारे आपके लाइफ में भी ऐसा ही होता है। ठीक है, द फ्यू मोमेंट मतलब द फ्यू, जितना भी समय उसने दिया सोचने के लिए गंभीरता से, उतने समय में सोचने से ही उसका सॉल्यूशन हो गया। तो ठीक है, द फ्यू मोमेंट, सॉरी यहाँ पे आंसर क्या है, द फ्यू मोमेंट करेक्ट है, इसका आंसर बनेगा नो एरर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को देखें, many multinational companies have not been as successful in India. यहाँ पे देखिए क्या लगा हुआ है, तो यहाँ पे लगा हुआ है ये एज, तो एज लगा हुआ है यहाँ पे, देन की कोई ज़रूरत नहीं है, इस देन को कन्वर्ट कर देंगे एज में। This house is not as expensive than, यहाँ देखिए देन, तो देन को किसमें कन्वर्ट करते हैं, देन को कन्वर्ट कर देंगे एज में, किसमें, एज में कन्वर्ट करेंगे। इस देन को कन्वर्ट करेंगे हम लोग एज में। अब आप में से कुछ बच्चों को कन्फ्यूजन होगा, सर यहाँ पे नॉट लगा हुआ है तो इस एज को कन्वर्ट कर देते सो में भैया टीसीएस के द्वारा कंडक्ट किया गया आपका 2020 का पेपर है। ठीक है, तो हमने अभी अभी आपको बताया था टीसीएस वाले ने इसको सही मानना शुरू कर दिया। ठीक है, अब यदि यहाँ पे ध्यान दीजिए, यदि आप इस एज को सो में कन्वर्ट कर देंगे, यदि इस एज को सो में कन्वर्ट कर देंगे तो भी यहाँ बिना एज लिखे काम चलेगा नहीं, इसलिए पहला फोकस उस सेक्शन पे होना चाहिए जिसके बिना काम चलेगा ही नहीं। और इस तरीके से जनरली, जनरली आपके SSC exam में दो पार्ट में एरर वाले क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, और यदि ऐसा क्वेश्चन कभी पूछा जाता है तो इसी के कारण केस जाता है सुप्रीम कोर्ट में। और तब ऐसे सिचुएशन में बच्चा यदि क्वेश्चन को टच किया था, यानी यदि कोई भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर बी को क्लिक किया हो तो भी उसको पूरे मार्क्स मिलेंगे, और यदि बच्चा ऑप्शन नंबर सी को टच किया हो, इसको आंसर किया हो तो भी उसको पूरे मार्क्स मिलेंगे। लेकिन ऐसा बच्चा जो इस क्वेश्चन को टच ही नहीं किया हो उसको आंसर नहीं मिलेगा, उसको कोई भी मार्क्स नहीं मिलेगा। ठीक है, बात समझ में आई? तो आप ऐसी गलती से बचिएगा।
नेक्स्ट यहाँ पे भी वही बातें हैं। यहाँ पे देखिए सम मनी, तो मनी के साथ हम लोग क्या यूज़ करें, सम का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, ये अलाउड है। तो पहला वाला no error, I will write letters to you as often I can. तो यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, एज ऑफन एज, क्या यूज़ करेंगे, एज ऑफन एज, ठीक है। नेक्स्ट द इंसिडेंट हैज़, अब बाकी सारे क्वेश्चन आप बना सकते हैं, बाकी सारे आसान हैं। अभी देख ली देख लीजिए, जैसे ये मिल्क है उसके पहले लिटिल लगा हुआ है। Will you please give me dash dash milk for my cat, तो क्या आप मेरी बिल्ली के लिए थोड़ा सा दूध देंगे, मतलब उतना दूध दीजिए जिससे बिल्ली का पेट भर जाए, बिल्ली का काम चल सकता है। तो लिटिल के पहले क्या करें, यहाँ पे आर्टिकल ए का यूज़ कर लें, ठीक है। इस तरीके के सेंस को यूज़ करके आप इन सारे क्वेश्चन को बना सकते हैं। इसके कॉन्सेप्ट को हमने आपको थोड़ी देर पहले ही पढ़ाया है। यहाँ पे आइए, अब यहाँ पे सेकंड वाले क्वेश्चन, पहला वाला क्वेश्चन तो डिस्कस हो ही चुका है। सेकंड वाले क्वेश्चन में आइए, इन पर्सोनिफिकेशन। देखिए पर्सोनिफिकेशन क्या होता है। पर्सोनिफिकेशन में जैसे आप कभी आ, किसी कोलगेट के टूथपेस्ट का ऐड देखे होंगे टीवी पे, तो दो टूथपेस्ट होता है, पहला बात करता है दूसरे से, देखो मेरा जो ब्रेसिल है वो फ्लैट नहीं है, वो कर्व में है, अप एंड डाउन है, टेढ़ा मेढ़ा है, तो हम दांत के कोने कोने तक पहुंच के सफाई करते हैं। दूसरा कहता है बस तुम्हारा गर्दन फ्लेक्सिबल नहीं है, मेरा गर्दन फ्लेक्सिबल है, यानी हम दांत की सफाई तो करेंगे ही, मसूड़ों की भी सफाई कोने कोने तक पहुंच के करेंगे। अब ज़रा ध्यान दीजिए, ये दो जो ब्रश हैं, दो टूथ ब्रश हैं अलग अलग टाइप के, दोनों क्या नॉन लिविंग है, नॉन लिविंग कभी एक दूसरे से बात नहीं कर सकता, ठीक है, बात करने का अधिकार सिर्फ इंसानों को, ठीक है, बात समझ में आ रही है। और यहीं पे केवल पॉसिबल है, जानवर एक दूसरे से बात नहीं करते, वो एक दूसरे के फीलिंग को समझते हैं और फीलिंग के आधार पे काम करते हैं, ठीक है, बात समझ में आ रही है। लेकिन ये दोनों टूथब्रश नॉन लिविंग थे, फिर भी इनको टीवी पे जो ऐड दिखाया गया उसमें लिविंग के तरीके से एक दूसरे को बात करते हुए दिखाया गया। इसी को कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। जब नॉन लिविंग थिंग्स को लिविंग थिंग्स के रूप में रिप्रेजेंट किया जाए तो इसको हम लोग कहते हैं पर्सोनिफिकेशन, ठीक है, बात समझ में आई। तो इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। पर्सोनिफिकेशन इन एनिमेटेड ऑब्जेक्ट, ऐसा चीज़ जो जीवित नहीं हुआ, इन एनिमेटेड मतलब होता है non living, non living objects and abstract notions are spoken of as life and intelligent, ठीक है, एज लाइफ एंड इंटेलिजेंट नहीं, देखिए ये एंड क्या है, कंजक्शन है, एंड क्या है, कंजक्शन है, और एंड जो कंजक्शन होता है उसके दोनों side same parts of speech use होता है। लाइफ क्या है, ये नाउन है, ये इंटेलिजेंट क्या है, adjective है, इंटेलिजेंट क्या है, adjective है, तो दोनों साइड क्या आएगा, adjective आएगा। तो यहाँ पर लाइफ की जगह हम क्या यूज करेंगे, यूज करेंगे लिविंग, क्या यूज करेंगे, लिविंग। अब लिविंग क्या है, ये हो गया adjective.
ठीक है, बात समझ में आई। तो इस लाइफ की जगह हम लोगों को क्या यूज़ करना होगा, इसकी जगह यूज़ करना होगा लिविंग। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं और चलते हैं कुछ और आगे की तरफ, देखते हैं यहाँ पे क्या देखने को मिलता है हम लोगों को। 2019 का पूछा गया ये क्वेश्चन है। अब आप इस क्वेश्चन को जरा पढ़िए। I want to buy this book, please give me dash money. कितना पैसा चाहिए? Please give me less money होगा क्या, लिटिल मनी होगा? नहीं होगा। आंसर क्या बनेगा? सम मनी। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मनी के साथ हम लोग सम का यूज़ कर रहे हैं, अर्थात सम का यूज़ काउंटेबल अनकाउंटेबल दोनों के लिए होता है। ठीक है, ये फिल इन द ब्लैंक से कुछ आसान से क्वेश्चन है, इनको भी आप बना सकते हैं। एक दो क्वेश्चन हम डील कर लेते हैं, चलिए यहाँ तक का कर लेते हैं, आगे के क्वेश्चन को हम लोग स्किप करेंगे। यहाँ पे the old woman has not got dash hair on his bed, कैसा सम हेयर होगा क्या? हेयर क्या है सबसे पहले? अनकाउंटेबल। ठीक है, अब मोर होगा क्या? नहीं होगा। मेनी होगा, सबसे पहले मोर नहीं होगा क्योंकि कंपैरिजन नहीं हो रहा है, मेनी नहीं होगा क्योंकि हेयर काउंटेबल नहीं है। ठीक है, अब क्या हो सकता है? Some hair, few hair negative sense में है, हैज़ नॉट। अब यदि हैज़ नॉट है सेंटेंस पहले से नेगेटिव है, फ्यू का यूज़ करेंगे तो डबल नेगेटिव का एरर बनेगा। आंसर क्या बना? Some. We stayed dash days for in Florence and visited the museum. ठीक है, यहाँ पे क्या होगा? We stayed dash days, few days होगा, अ फ्यू डेज होगा, फ्यू मोर होगा, फ्यू मोर नहीं होगा। फ्यू और मोर लगाएंगे तो उसे बढ़िया फ्यूअर यूज़ कर लेंगे, फ्यू का कहाँ कॉम्परेटिव। ठीक है, फ्यू ये नेगेटिव सेंस को एक्सप्रेस करता है इसलिए ये होगा नहीं, या तो सम बनेगा या तो अ फ्यू बनेगा। ठीक है, सेंटेंस को फिर से पढ़िए, सेंटेंस में दोनों को बारी बारी से पुट करके देखिए। We stayed some days in Florence, ठीक है, या we stayed a few days, तो ज़्यादा बेहतर आंसर है सम। हमारा आंसर क्या बनेगा? Some. Next, dash people in slum areas have access to toilets even in Delhi. मैंने यहाँ पे बताने का ये सेंस है कि दिल्ली में भी अभी भी कई ऐसे लोग हैं जिनको टॉयलेट की सुविधा अवेलेबल नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बनेगा भाई? द लिटिल होगा क्या? थोड़े बहुत जितने भी लोग हैं, ठीक है, स्लम एरियाज में, मतलब द लगा दें तो पूरा का पूरा हो जाएगा। एवरी होगा नहीं, एवरी मतलब ऑल हो गया, लिटिल होगा नहीं। ठीक है, और सेंटेंस का टोन कैसा है? नेगेटिव है, तो नेगेटिव को एक्सप्रेस करने के लिए हम क्या यूज़ कर लें? Few. Few people in slum areas have access to, मतलब बहुत कम लोगों को, नाम मात्र के लोगों को, स्लम एरियाज में रहने वाले नाम मात्र के लोगों को टॉयलेट की सुविधा उपलब्ध है दिल्ली में भी। ठीक है, तो आंसर ये वाला बना। अब इसके आगे इसको हम लोग क्लीन करते हैं, यहाँ से निकलते हैं आगे। अब ये सारे रिमेनिंग क्वेश्चन हम स्किप करते हैं, ये सब आप खुद से बना सकते हैं। ठीक है, चलिए अब इनके आगे हम लोग चलते हैं। अब हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे यहाँ से डेमोन्स्ट्रेटिव। डेमोन्स्ट्रेटिव adjective क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूटिव क्या होता है, और फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे भाई, no other, any other, all other, इनका यूज़ कब करते हैं कब नहीं करते हैं, कैसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए करते हैं। इनको हम लोग पढ़ेंगे adjective के थर्ड लेक्चर में, अर्थात adjective पार्ट 3 में पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज के अपने इस क्लास को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं, यहीं पे कंक्लूड करते हैं। ठीक है, आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।